जय श्री Ram दोस्तों, VedAtma में आपका स्वागत है। मित्रों, जिंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जब दिल से सारी ख्वाहिशें खत्म हो जाती है और कहता है कि जो चल रहा है, जैसा चल रहा है, बस चलने दो। जरूरी नहीं हमेशा बुरे कर्मों की वजह से ही दर्द मिले, कई बार हद से ज्यादा अच्छे होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। मित्रों, इसी के बावजूद हमेशा खुश रहना कैसे सीखें, सकारात्मक व्यक्ति कैसे बने? इसी सवाल को एक दिन एक व्यक्ति ने महात्मा बुद्ध से पूछा। व्यक्ति बोला कि महात्मा, मेरा जीवन दुखों से भर चुका है, मैं जो भी काम करने जाता हूँ उस काम में मेरे हाथ असफलता ही लगती है, लेकिन मुझे सफलता प्राप्त करनी है कि मेरा जीवन सुखों से भर जाए। क्या आपके पास जीवन में हर समय खुश रहने का उपाय है? बुद्ध उस व्यक्ति से कहते हैं, सुनो, तुम्हें अपने जीवन में सफलता और खुश ही चाहिए तो इसका एक आसान मार्ग है, उसका नाम विचार है। व्यक्ति दबे स्वर में बुद्ध से कहता है, मैं कुछ समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हो? बुद्ध उस व्यक्ति से कहते हैं, इसका आसान सा मतलब यह है कि तुम जैसा अपने मन में सोचोगे वैसे ही तुम्हारा जीवन बनते जाएगा। अगर तुम रोज यही विचार करोगे कि मेरा जीवन सबसे सुखमय है, मेरे जैसा सुखमय जीवन और किसी का नहीं, तभी सफलता आपको प्राप्त होगी। उस व्यक्ति ने बुद्ध से कहा कि महात्मा, मुझे क्रोध पर भी विजय प्राप्त करनी है, कृपया इसका कोई सरल उपाय बताएं। बुद्ध कहते हैं, क्रोध करना एक गर्म कोयले को दूसरों पर फेंकने के समान है, जो पहले आपका ही हाथ जलाएगा। हर सुबह हम पुनः जन्म लेते हैं, हम आज क्या करते हैं यही सबसे अधिक मायने रखता है। जैसे ठोस चट्टान हवा से नहीं हिलती, उसी प्रकार बुद्धिमान व्यक्ति प्रशंसा या आरोपों से विचलित नहीं होता है। क्रोध को बिना क्रोधित हुए जीतो, बुराई को अच्छाई से जीतो और असत्य को सत्य से जीतो। मित्रों, इसी प्रकार महाभारत में श्री कृष्ण अर्जुन को ज्ञान देते हुए कहते हैं कि सरल व्यक्ति के साथ किया गया छल आपके विनाश के द्वार खोल सकता है। चाहे आप कितने भी बड़े शतरंज के खिलाड़ी क्यों ना हो, जो आपकी खुशी है उससे आप कभी जीत नहीं सकते। जिंदगी में कभी भी अपने किसी हुनर पर घमंड मत करना, क्योंकि पत्थर जब पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूब जाता है। जब खुद पर बीती हो तभी शब्द समझ में आते हैं, वरना कहीं हुई बातें तो सिर्फ सुविचार ही नजर आते हैं। मित्रों, अगर ये छोटी सी जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।